A very good news for the aspirants who were trying to apply the post in Punjab for assistant professors as well as for librarians. Uh, some कुछ Assistant Professors और लाइब्रेरियन जो कि इस बात से थोड़े परेशान थे कि उनकी एज ओवर हो चुकी है, क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि 37 जो है गवर्नमेंट ने एज लिमिट रखी है जो इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों ने हिम्मत की और मिस्टर कृष्ण कुमार जी को DPI, sorry secretary higher education को मिले और उन्होंने उन्हें बड़ी अच्छी तरह से अटेंड किया और इवन एज लिमिट जितना प्रपोज़ल था उससे अधिक कर दिया। ठीक, तो एज लिमिट 40 तक वो सोच रहे थे, उन्होंने 45 तक करके हायर अथॉरिटी को प्रोसीड कर दिया था, फॉरवर्ड कर दिया था। फॉरवर्ड करने के बाद अभी वेट कर रहे थे कि उस पर कितनी एज अभी higher authority ministry of education और चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब कितने पर एग्री होते हैं, 42 पर, 43 पर या 45 पर। तो उसकी आज जो फॉर्मेलिटी थी वो पूरी हो चुकी है। जो हायर अथॉरिटी के टेबल पर फाइल पड़ी थी उसको रंग लग गए हैं, तो आपके लिए खुशखबरी बन गई है। तो आपके लिए खुशखबरी क्या है कि वो एज लिमिट क्या हो चुकी है। आज ही इसका नोटिफिकेशन हो जाएगा। नोटिफिकेशन से पहले अभी ये वीडियो निकाल रहा हूँ कि आप तैयारी करना शुरू कर दें। तो एज लिमिट हुई है जनरल कैटेगरी के लिए 45 ईयर और रिज़र्व कैटेगरी के लिए अपर लिमिट है 50 ईयर। अब वो लोग अप्लाई कर सकते हैं जिन्हों को जिनको पिछले 20 सालों से जस्टिस नहीं मिला। आज अगर होता तो वो इनके लिए, इन पोस्ट के लिए फ़ाइट करके इन है पोस्ट पर अपनी सर्विस प्रोवाइड करते होने थे। तो ये खुशखबरी है बड़ी। आ, अभी अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू कर दीजिए। किसी भी तरह की कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, प्रॉब्लम्स जो कमेंट बॉक्स में आती रही हैं साथ साथ में मैं डिस्कस करता रहूँ। आपको कोई प्रॉब्लम आती है आप साथ में कमेंट बॉक्स पर, जहाँ मेरा ऊपर फ़ोन नंबर भी है, आप मेरे से बात भी कर सकते हो इन एमरजेंसी। फर्दर हर रोज़ ये वीडियो इसीलिए अपडेट करता हूँ कि ये जो 20 साल बाद एक दुख से थोड़े सुख में जाने का <laughs> मौका मिला है उसको गवाइए मत। इसके अलावा मैं एम सी क्यूज़ के, क्योंकि सारा जो क्वेश्चन है, टेस्ट है, वो सिर्फ टेस्ट पर बेस्ड होगा। साथ में कैटेगरी और टेस्ट इन दोनों के बेस पर मेरिट बनेगी। तो आपको ये पता होना चाहिए कि एमसीक्यू से हमने कैसे फाइट करना है, कैसे डील करना है और कैसे सॉल्व करना है। तो इजी क्वेश्चन तो सभी सॉल्व कर लेते हैं। इजी का मतलब ही यही होता है कि सभी जनों ने जो सॉल्व कर लिया, लेकिन डिफ़िकल्ट क्वेश्चन जो सॉल्व करेगा इन पोस्ट पर हक वो जमा पाएँगे। तो कैसे साइकोलॉजिकल स्ट्रेटजीज एंड रूल्स होते हैं उस पर नेक्स्ट वीडियो मैं निकाल रहा हूँ, आप देख सकते हो। अगर आपकी कोई डिमांड है तो वो भी आप बता दीजिए, वैसा वीडियो निकाल दूंगा। शॉर्ट कंटेंट रिसर्च का टीच कर सकता हूँ। इसके अलावा जो अगर आपके पास पार्शियल नॉलेज है या कम नॉलेज है तो फिर आपने कैसे एमसीक्यू से डील करना है, सॉल्व करना है कि ये जंग आप जीत पाओ। तो नेक्स्ट वीडियो इस पर आ रही है। इसी के साथ धन्यवाद आपकी फीडबैक के लिए, सजेशन के लिए। Thank you.